हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपके घर पे जो डॉग है वो भी बहुत अच्छे होंगे। मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने channel dogcareandcure में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया है, आज की हमारी ये वीडियो पूरी तरीके से डॉग के शरीर से जो बदबू आती है उस पर केंद्रित है। साथियों, आप सभी को पता है, अगर डॉग की बदबू आने लग जाती है शरीर से तो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है। यानी कि जब डॉग से हमारा विशेष जो संबंध होता है उसमें कड़वाहट आती है। तो ये बदबू किन कारणों से आती है, इन सभी कारणों को जानते हुए हम इनका इलाज करेंगे और इस बदबू को बिल्कुल दूर भगा देंगे। तो साथियों, सबसे पहले मैं आप सभी को एक निवेदन करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जितने भी डॉग से संबंधित जानकारियां हैं वो आप तक पहुंचती रहे। आइए साथियों देखते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप अपने डॉग के शरीर से जो बदबू आ रही है उसे रोकना चाहते हैं या आप इसके बारे में विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। साथियों, आप सभी को पता होगा कि डॉग के शरीर पे एक विशेष प्रकार का ऑयल रहता है और उस ऑयल में कई प्रकार के बैक्टीरियाज होते हैं। ये बैक्टीरियाज कम संख्या में डॉग के शरीर पे उपस्थित रहते हैं, लेकिन अगर इनको नमी मिले या इनको गंदगी मिले तो ये बैक्टीरियाज बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और इनके बढ़ने की वजह से फिर डॉग का जो स्किन है वो बदबू मारने लग जाता है। तो इस समस्या के समाधान के लिए हमें डॉग की सफाई रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये एक विशेष बिंदु है। इसके लिए आप सप्ताह में दो या तीन बार, गर्मी का अगर मौसम है तो सप्ताह में दो या तीन बार मेडिकेटेड शैम्पू से और अच्छे शैम्पू से अपने डॉग को स्नान करवाएं। इसके अलावा अगर सर्दी का मौसम है तो आप महीने में एक या दो बार उसे स्नान जरूर करवाएं और ऐसा ये विशेष ध्यान रखें कि किसी गंदी जगह पे वो ना जा पाए, क्योंकि गंदी जगह को वो टच करेगा तो उसकी स्किन पे जो बैक्टीरियाज है वो और ज्यादा सक्रिय हो जाएंगे, तो इसकी वजह से परेशानी हो सकती है। इसके अलावा हमें स्किन को ज्यादा गीला नहीं रखना है। अगर ज्यादा देर तक गीली रहेगी तो बैक्टीरियाज क्या होते हैं साथियों, नमी जब मिलती है, पानी मॉइस्चर इनको मिलता है, तो नमी की वजह से ये बहुत ज्यादा ग्रोथ करते हैं, ऐसे कि मल्टीप्लाई होते हैं। तो नमी उनको कम से कम प्रोवाइड करवाएं आप, ये बहुत अच्छा रहेगा। अक्सर क्या होता है, डॉग्स जो होते हैं लिकिंग करते रहते हैं। मान लीजिए आपके घर पे दो डॉग्स हैं तो दोनों आपस में लिकिंग करेंगे, तो लिकिंग करने से स्किन जो है वो श्योर है कि नमी आएगी उस पर, तो बैक्टीरिया जो है बढ़ सकते हैं, तो उसकी वजह से बदबू मारने लग जाता है। इसके बाद जो सेकंड कारण आता है साथियों, वो आता है जू, चींचड़े या टिक्स वगैरह अगर आपके डॉग के शरीर के हैं तो उसकी वजह से भी परेशानी हो सकती है। तो इसको भी आपको दूर करना होगा। तो टिक्स के लिए आपके पास मैंने बता रखा है कि कई प्रकार के शैम्पूज जो आते हैं, कई प्रकार की मेडिसिन आती है, जो डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लें, आपको पता लग जाएगा, बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा अगला जो कारण है साथियों, वो कारण है किसी ना किसी प्रकार का स्किन एलर्जी, यानी स्किन पर किसी अन्य कारणों से भी एलर्जी हो जाती है, उसकी वजह से भी बदबू आने लग जाती है। इसके बाद जो मुख्य कारण आता है वो आता है साथियों मुंह से बदबू। मुंह से बदबू आने के भी कई कारण हैं और इनको दूर करना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके लिए विशेष तौर से हम धनिया खिलाते हैं, जिसका पूरा का पूरा विस्तृत विवरण मैंने अलग वीडियो में जानकारी दी है, जो डिस्क्रिप्शन में आप देख लें। तो इससे में आगे जब हम बढ़ते हैं तो आगे जो कारण आता है कान का, यानी अगर आपके डॉग के कान अगर अच्छी तरह से सफाई नहीं है तो भी बदबू आ सकती है। कान की सफाई के लिए साथियों हमने अलग से पूरी की पूरी विस्तृत जानकारी दी है, वो भी डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लें। होता क्या है साथियों कि सभी जो जानकारियां एक ही वीडियो में देना संभव नहीं है और विस्तार से आपको समझाना भी जरूरी है, इसलिए अलग-अलग वीडियो बनाए जाते हैं। इसके बाद जो अगला कारण होता है साथियों वो होता है वर्म्स का, यानी पेट में कीड़ों का। अगर पेट में कीड़े रहेंगे तो कई प्रकार की गैसेस डॉग के शरीर में पैदा होगी, अंदर पैदा होगी स्टोमक में, और उसमें से शरीर से जो है वो बदबू आने लग जाएगी। इसके अलावा साथियों एसिडिटी, अगर हम अटपटा खाना हमारे डॉग को खिलाते हैं कुछ समय के लिए तो उससे एसिडिटी रहती है पेट में, और एसिडिटी रहने से भी कई प्रकार की गैसेस बनती है और बदबू आ सकती है। इसके बाद अगला जो कारण बड़ा है वो कारण है साथियों डिहाइड्रेशन, यानी शरीर में पानी की कमी। अगर पानी की कमी रहेगी तो उसको कब्ज रहेगी। कई बार दस्त होने की वजह से भी पानी की कमी हो जाती है, और कई बार उल्टी होती है तो भी पानी की कमी हो जाती है। यानी डिहाइड्रेशन की वजह से पानी क्या करता है साथियों, मैं आपको एक थोड़ा सा बीच में बता रहा हूं, पानी शरीर में से जो गंदगी होती है उसको निकालने में मदद करता है। वो पानी जो है शरीर में अगर पूरी मात्रा में रहेगा तो पेशाब के जरिए शरीर की गंदगी निकलती रहती है, या पसीने के जरिए जो गंदगी निकलती रहती है। अब मान लीजिए कि पसीना ज्यादा आ रहा है या पेशाब ज्यादा आ रहा है तो वो गंदगी निकल रही है। अगर बाय the way ये बंद हो गए, यानी पसीना बिल्कुल कम आ रहा है डिहाइड्रेशन की वजह से, तो जो थोड़ा बहुत आएगा उसमें गंदगी ज्यादा मिली हुई रहेगी, तो उसकी वजह से फिर बदबू मारने लग जाएगा शरीर। इसके अलावा साथियों अगर हमारा डॉग कोई गंदी चीजें खा लेता है, मान लीजिए डस्टबिन में मुंह दे दिया या कहीं पे भी बाहर गया कोई गंदी चीज खा ली है उसने, उसकी वजह से भी बदबू आ सकती है। इसके अलावा बदबू का एक कारण हेयर फॉल भी है। अगर हेयर फॉल हो रहे हैं, कई बार नेचुरली भी हेयर फॉल होते हैं, और अगर हमें उन्हें रेगुलर नहीं हटाते, रेगुलर हटाना चाहिए, कंघी करनी चाहिए, अगर नहीं करते हैं वो चिपके हुए रहते हैं, तो वो उसकी जो डेड सेल्स है उनकी वजह से भी शरीर जो है वो बदबू मारने लग जाता है। तो साथियों, ये सभी कारण है जिनको दूर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसके लिए आप विशेष, अब मैं आपको जो बता रहा हूं वो विशेष प्रबंध आपको करने हैं ताकि डॉग के शरीर से बदबू ना आए। उसके लिए जो पहला प्रबंध है वो है साफ सफाई का। डॉग से संबंधित जितने भी हम कपड़े यूज करते हैं, चाहे उसके बिछोने के हैं, चाहे उसका टावल है, उनको हमें अच्छे तरीके से साफ रखना है। उसके बैठने उठने की, खेलने की जो जगह है उसे हमें बिल्कुल अच्छा साफ रखना है। इसके अलावा पानी उसे प्रचुर मात्रा में पिलाते रहे, यानी कि पानी हमें खूब पिलाना है। गर्मी का मौसम है तो हल्का उसे ठंडा पानी देना है। अगर मान लीजिए सर्दी का मौसम है और वो ठंडा पानी नहीं पी रहा है तो थोड़ा सा गर्म कर के भी उसको पिलाना है। तो उस प्रकार से पानी की कमी किसी भी सूरत में हमें नहीं रखनी है। इसके अलावा किसी भी प्रकार की बीमारी उसको हो जाए, चाहे दस्त है, चाहे उल्टी है या कोई भी प्रकार का इंफेक्शन हो जाए, तो हमें जल्द से जल्द नजदीकी डॉक्टर की सलाह लेनी होगी, उन्हें दिखा करके अच्छा से अच्छा उसका इलाज करवाना होगा ताकि उसकी जो समस्या है वो आगे ना बढ़े। इसके बाद अगला जो पॉइंट हमें ध्यान रखना है वो है साथियों जू चींचड़ी, वो भी सफाई से ही जुड़ी हुई है। आप लगातार अगर सफाई करेंगे तो बिल्कुल अच्छा रहेगा। मैं आपको एक विशेष सलाह देना चाहूंगा कि मेडिकेटेड शैम्पू अगर आप महीने में दो या तीन बार मेडिकेटेड शैम्पू से स्नान करवाते हैं तो वो हमारे डॉगी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा कई भाई लोग क्या करते हैं, अगर बदबू आ रही है तो कोई सेंट वगैरह छिड़क देते हैं, वो बहुत ज्यादा गलत है। ऐसी चीजें डॉग्स के लिए एलर्जिक भी हो सकती है, तो उनसे कोई फायदा भी नहीं होगा। वो अस्थायी हमें लगेगा कि इसमें से बदबू नहीं आ रही है, लेकिन वास्तव में जो बदबू आ रही थी वो धीरे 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 बढ़ती जाती है, यानी कि जो तकलीफ है वो बढ़ती जाती है, फिर हम ध्यान नहीं दे पाते हैं और डॉग के अन्य जो बीमारियां हैं वो हो जाती है। इसलिए अगर आपको यूज करना ही है तो ऐसे कई प्रकार के पाउडर्स आते हैं जो अच्छे रहते हैं, यानी हमें स्प्रे सेंट वगैरह यूज नहीं करना है, जो डॉग के लिए अलग से पाउडर आते हैं वो ही हमें यूज करना है। मुंह की सफाई अच्छे तरीके से रखनी है, कान की सफाई अच्छे तरीके से रखनी है, यानी कि ये सारे के सारे जो बिंदु है वो सभी सफाई से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा हमारा डॉग जल्दी जल्दी बीमार ना हो और उसको पेट में वर्म्स पैदा ना हो, उसके लिए उसकी डिवॉर्मिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। डिवॉर्मिंग के भी कई तरीके हैं, घरेलू है और एलोपैथिक है, आयुर्वेदिक है, जो सारे के सारे तरीके डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लें, आपको पता लग जाएगा कि हमें किस दवा से डिवॉर्मिंग करनी है। हर दवा एज के हिसाब से हमें देनी है, पूरा विस्तार से हमने अलग वीडियो में जानकारी दी है, वो भी आप देख लें। इसके अलावा जो पॉइंट आता है वो आता है साथियों खान पान का, यानी हमें अपने डॉग के खान पान का पूरा ध्यान रखना है, हमें पूरा का पूरा उसको संतुलित आहार देना है। ये आप विशेष ध्यान दें, आहार संतुलित होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके लिए भी वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे तो देख लेना पूरा। और इसके अलावा जो अंतिम चीज़ आती है वो है साथियों धूप का। कई जो भाई लोग हैं वो अपने डॉग्स को अंदर ही अंदर रखते हैं, अंधेरे में अंधेरे में, यानी उसको धूप नहीं मिल पाती। धूप भी हर स्किन को मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर उसे धूप नहीं मिलेगी तो स्किन पे कई प्रकार की परेशानियां हो सकती है, इसलिए आप थोड़ा बहुत उसे धूप में, वैसे आप घुमाते ही हैं, मेरे लिए बताना ज़रूरी था, तो धूप में भी आप घुमाएं और खाने में बदलाव ना करें। अगर आप बदलाव कर रहे हैं तो उसे धीरे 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 करें ताकि उसका जो स्टोमक है वो उसे एडजस्ट कर सके, पचा सके, और सही तरीके से पचा लेगा तो एसिडिटी वगैरह की शिकायत नहीं होगी और आपका डॉग जो है एकदम से हेल्थी रहेगा।